सो हे गाइस, स्वागत आपका एक और फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉर्पोरेशन, जिसे IRFC के नाम से जानते हो। तो IRFC के अंदर आपने देखा होगा अभी प्रीवियस ट्रेडिंग सेशन के दौरान जो शेयर है वो सुबह सुबह सौ रुपये प्लस निकला, ठीक है। लेकिन उसके बाद आप लोग देखोगे स्टॉक ऊपर के भाव से टूटा और जो क्लोजिंग हुई है सत्तानवे पिचहत्तर के आसपास हमें देखने को मिली है। तो सत्तानवे पिचहत्तर के आसपास जो स्टॉक की क्लोजिंग रही है एक परसेंट की गिरावट के साथ, जबकि मार्केट बिल्कुल पॉजिटिव था। इन सबको देखते हुए देखो भाई एक अपडेट भी हमें देखने को मिली है इसके ओएफएस को लेकर, ठीक है। देखो भाई ओएफएस तो अभी नहीं आया है, ठीक है, और इसके रिगार्डिंग एक न्यूज़ पे हमें देखने को मिला, अभी कल की वो न्यूज़ थी, उसके बारे में चर्चा करेंगे आखिरकार क्या न्यूज़ है, क्या वो जो अभी नेगेटिव असर स्टॉक के ऊपर डाल सकती हैं या फिर जो अभी स्टॉक को जो अभी जानबूझकर ऐसी खबरें फैलाई जा रही है। तो सब कुछ आपको डिटेल में बताएंगे। यहाँ पर देखोगे भी एक सौ इक्यावन पॉइंट एक मिलियन यानी कि पंद्रह करोड़ ग्यारह लाख के करीब की वॉल्यूम आई है। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं जो ओएफएस के रिगार्डिंग जो न्यूज़ आई है आखिरकार कहाँ आई है, क्या आ, उसके ऊपर जो अभी हमें फोकस करना चाहिए या फिर अभी थोड़ा जो अभी शांति बनाए रखें। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी आ, कल 24 तारीख को शाम 6 बजे के आसपास हमें जो ना अभी ये अपडेट देखने को मिली है और जो अपडेट आई है वो ट्रेड ब्रेन्स की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर हमें देखने को मिली है। रेलवे स्टॉक जिसने जिसमें सरकार जल्द ही ओएफएस ला सकती है, क्या आप इसे पकड़ रहे हैं? तो देखो भाई ये खबर आई है कि सरकार जो है इसके अंदर जल्द ही ओएफएस ला सकती है। मेरे पास एक कमेंट आया कि जो अभी कंपनी ओएफएस के रिगार्डिंग अपडेट दे चुकी है। देखो भाई अब तक कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर ऐसा कुछ भी नहीं है ना, एक्सचेंजेस की साइट के ऊपर हमें देखने को मिल रहा है, जैसे कि एनएससी बीएसई दोनों के साइट के ऊपर कुछ भी अब तक अपडेट नहीं आया ओएफएस को लेकर। ऐसी कोई खबर आएगी तो आपके साथ जरूर साझा करेंगे भाई, इन सबको लेकर परेशान मत हुआ करो, ठीक है। और ओएफएस देखो भाई आना है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ओएफएस आएगा, ठीक है, वो चाहे कल आए, चाहे वो तीन महीने बाद आए, चाहे वो एक साल बाद आए, लेकिन आएगा जरूर, ठीक है। कंपनी पूंजी बाजार और अन्य उधारों के माध्यम से विस्तार और संचालन के लिए वित्तीय संसाधन जुटाने में लगी हुई है। कंपनी का जो स्वामित्व मुख्य रूप से भारत सरकार के पास है, जिसका प्रशासनिक नियंत्रण Rail मंत्रालय, ठीक है, के पास है। तो ये खबरें अभी इन सबको देखते हुए यहाँ पर देखोगे भी कुछ एक इसके प्राइस के अंदर जो ना अभी डिफरेंस हमें देखने को मिला। यहाँ पर जो प्राइस है ना, जैसे कि दो सौ पचानवे रुपये पैंतालीस पैसे, दो सौ इक्यानवे रुपये पाँच पैंतीस पैसे, तो ये थोड़ा गलत है भाई, ठीक है। लेकिन ये प्राइस नहीं है, प्राइस वेंट कुछ प्राइस कुछ और ही है इसका, ठीक है। ये कोई सतानवे के आसपास क्लोजिंग हुई है। तो 1.27 लाख करोड़ रुपए के बाजार पूंजीकरण के साथ भारतीय रेलवे रेलवे वित्त निगम लिमिटेड के शेयर जो भी आप लोग देखो।
यानी कि इंडियन रेलवे फाइनेंस कॉरपोरेशन, ठीक है, हिंदी में नाम है भाई इसका ही। वर्तमान में भारत सरकार के पास भारतीय रेलवे वित्त निगम यानी कि जो फाइनेंस कॉरपोरेशन है IRFC है, के पास 86.36% होल्डिंग है और जनता को कंपनी में बकाया इक्विटी शेयरों का 25% अनिवार्य रूप से रखना आवश्यक है। न्यूनतम सार्वजनिक शेयरधारिता यानी कि MPS, ठीक है, नियम का पालन करने के लिए 75% से अधिक शेयर रखने वाले प्रमोटरों को अनिवार्य रूप से जनता को अतिरिक्त शेयर बेचने होंगे। तो ये खबर है भाई, 86.36% होल्डिंग, तो 11.36% जो होल्डिंग है वो कंपनी को बेचनी पड़ेगी OFS के जरिए। लेकिन OFS कब आएगा अब तक ये डिसाइड नहीं हुआ है भाई, ठीक है, ये कंपनी जरूर बताएगी एक्सचेंजेस फाइलिंग के अंदर। चालू वित्त वर्ष के दौरान सरकार का इरादा बिक्री प्रस्ताव यानी कि OFS के माध्यम से राज्य के स्वामित्व वाली भारतीय रेलवे वित्त निगम यानी कि IRFC में अपने जो स्वामित्व का एक हिस्सा बेचने का है, ठीक है। सेबी के न्यूनतम सार्वजनिक शेयरधारिता मानदंड का पालन करने के लिए सरकार IRFC में लगभग 11.636% जो हिस्सेदारी वो कम करेगी। भारतीय रेलवे वित्त निगम लिमिटेड के हालिया शेयरधारिता पैटर्न के अनुसार कंपनी के प्रमोटर्स के पास 86.36% होल्डिंग है और जबकि खुदरा शेयरधारकों के पास आप लोग देखोगे कंपनी में ten point one ten point eight eight percent जो हिस्सेदारी हमें दिखाई दे रही है और घरेलू संस्थागत निवेशकों के पास 1.63%। तो ये टोटल अपडेट है भाई। यहाँ पर क्या समझो कि कंपनी को जो अभी चालू वित्त वर्ष के दौरान यानी कि इसी वित्त वर्ष के दौरान अपना जो हिस्सा है यहाँ से वो बेचना पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा पॉइंट है भाई, इसी वित्त वर्ष के दौरान यानी कि अभी क्वार्टर थ्री है, क्वार्टर फोर है, ठीक है, तो दो क्वार्टर और यानी कि अभी तो क्वार्टर थ्री के नंबर आ जाएंगे, ठीक है, जनवरी फरवरी के अंदर, उसके बाद तीन महीने और बचेंगे जहां पर आप लोग देखो क्वार्टर फोर तक जो ये कंपनी है वो OFS लेकर आ सकती है। तो ये खबर अभी कब लेकर आएंगे कब नहीं ये नहीं पता है। तो ये पूरा पूरा मामला है। तो चलिए भाई अब आपको बताते हैं। देखो जिनकी होल्डिंग है OFS को लेकर बिल्कुल नहीं परेशान होना भी कि कंपनी OFS लेकर आएगी स्टॉक टूटेगा। आई आ, क्या बोलते हैं, इरकॉन भी तो लेकर आई थी। इरकॉन जब एक सौ बहत्तर रुपये के भाव पर शेयर था, OFS लेकर आई, स्टॉक कहाँ पर गया एक सौ अट्ठावन सत्तावन रुपये के आसपास गया। फिर वहां से आप लोग देखोगे स्टॉक में कितनी शानदार रिकवरी बनी और ऊपर में 182 के हाई लगाए हैं, ठीक है, यानी कि स्टॉक ऊपर के भाव से टूटा OFS के जरिए, जिसने भी जो ना भी आप लोग देखोगे गवर्नमेंट ने होल्डिंग बेची है सात आठ परसेंट के आसपास, उसकी वजह से स्टॉक टूटे, लेकिन नीचे के भाव से रिकवरी तो उतनी स्पीड हुई ना।
रिकवरी एस की भी हुई है, रिकवरी RVNL की भी हुई है, तो इसकी भी होगी, परेशान नहीं होना है। बहुत सारे निवेशक कहते हैं कि OFS के कारण नुकसान होगा, ऐसा होगा, भाई नीचे में भाव में शेयर आएगा तो एवरेज कर लीजिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। स्टॉक फिर से वहाँ पर जाएगा, ये पक्का है, ठीक है। तो यहाँ पर इन सबको लेकर आपको परेशान नहीं होना है। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद है लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, और शाम को इसके लेवल वगैरह आपको प्रोवाइड करवा देंगे। And thank you for watching the video.